हाय बच्चा, welcome back. तो हम कंटिन्यूएशन में पढ़ रहे थे लीवर एंड लास्ट क्लास के अंदर हम्म, जो थोड़ी देर पहले हमने क्लास किया था, सो उसके अंदर हमने देखा कि लीवर का स्ट्रक्चर है, लीवर का लोकेशन क्या है, लीवर में ब्लड सप्लाई कैसे होती है एंड लीवर के अंदर बाइल लीवर से निकल के एंड पेनक्रिया से निकल के ड्यूोडेनम में कैसे पहुंचता है, ठीक है ना। तो ये हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। तो अभी हम रियलिटी में जो एक्चुअल चीज़ समझने वाले हैं that is last class के अंदर एंड पे मैंने आपको बोला था कि लिवर के अंदर जो पोर्टल वीन जाता है, पोर्टल सप्लाई जाता है एंड आर्टेरियल सप्लाई जाता है, वो सप्लाई बेटा लिवर के अंदर पहुंच के कहाँ पे जाता है, लिवर के स्ट्रक्चरल यूनिट्स में जाता है, जिनको हम क्या बोलते हैं, HEPATIC LOBULES बोलते हैं। So these structural units are called as hepatic lobules बेटा। मतलब अगर आप लिवर को अंदर से माइक्रोस्कोप में देखेंगे ना तो आपको पूरे लिवर के अंदर क्या दिखाई देंगे, ऐसे ही हेक्सागोनल स्ट्रक्चर्स दिखाई देंगे। सो these hexagonal structures बेटा इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम HEPATIC LOBULES बोलते हैं। और इन्हीं HEPATIC LOBULE के अंदर आर्टेरियल सप्लाई भी जाता है एंड पोर्टल सप्लाई भी जाता है। तो रियलिटी में HEPATIC LOBULES क्या है, इनमें क्या क्या सेल्स पाई जाती है, तो आज की क्लास जो हमारी होगी मोस्ट ऑफ the class वो होगी बेटा based on the structure and function of hepatic lobules. Because अगर आप HEPATIC LOBULE समझते हैं सो that means आपने एक्चुअल में लिवर को समझ लिया बच्चा, ठीक है ना। तो चलिए हम देख लेते हैं HEPATIC LOBULE क्या है। तो समझने के लिए हम क्या करते हैं, इन जहाँ पे बहुत सारे HEPATIC LOBULES हैं ना, इनमें से एक HEPATIC LOBULE को बाहर निकाल के उसको मैग्नीफाई करते हैं एंड मैग्नीफाई करने के बाद समझ लेते हैं कि उसके अंदर आपको कैसी कैसी सेल्स देखने को मिलती है, ठीक है ना। तो जैसे फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पे एक HEPATIC LOBULE दिखाई दे रहा है। हम ऑलरेडी एक चीज़ समझ चुके हैं बेटा कि HEPATIC LOBULE के जो कॉर्नर होते हैं, ठीक है, तो HEPATIC LOBULE के कॉर्नर के ऊपर आपको हमेशा क्या मिलती है, ब्लड वेसल्स मिलती है बेटा। जैसे यहाँ पे आपको ब्लड वेसल्स दिखाई दे रही है, ठीक है। तो ब्लू कलर के अंदर जो हम ब्लड वेसल बना रहे हैं, रुक जाइए, ब्लू कलर के अंदर जो मैं ब्लड वेसल बना रहा हूँ, तो ये कौन सी ब्लड वेसल है बेटा, this is portal vein. तो ये पोर्टल वीन हो गया, यहाँ पे भी पोर्टल वीन होगा, इधर भी पोर्टल वीन का कनेक्शन होगा, है ना, जो हमने लास्ट क्लास में ऑलरेडी देखा था उसी को हम थोड़ा यहाँ पे अगेन और बार लिखे। यहाँ पे भी पोर्टल वीन का कनेक्शन होगा, अगेन इधर भी पोर्टल वीन का कनेक्शन होगा, ठीक है, और इधर भी पोर्टल वीन का कनेक्शन होगा। क्लियर है ना। ऐसे ही हर एक हेपेटिक, हम समझने के लिए एक बना रहे हैं, बट आप मानिए कि हर एक HEPATIC LOBULE में एग्जैक्टली ऐसा ही स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पे पोर्टल वीन है तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे हेपेटिक आर्टरी का भी कनेक्शन होगा, तो ये हेपेटिक आर्टरी का कनेक्शन है। अगेन इधर भी ये हेपेटिक आर्टरी का कनेक्शन है, सो ये भी हेपेटिक आर्टरी का ही कनेक्शन है and so on and so forth, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी हेपेटिक आर्टरी का कनेक्शन होगा एंड इधर भी हेपेटिक आर्टरी का कनेक्शन होगा, ठीक है। अब जब हम HEPATIC LOBULES के अंदर देखते हैं बेटा, तो हमको देखने को क्या मिलता है कि HEPATIC LOBULES के अंदर सेल्स पाई जाती है, ठीक है ना, जिन सेल्स को हम क्या बोलते हैं, हेपेटोसाइट्स बोलते हैं। अब हेपेटोसाइट जो सेल्स HEPATIC LOBULE में पाई जाती है अंदर से, वो अरेंज्ड होती है बेटा in the form of special cords या प्लेट्स। मान लीजिए फॉर एग्जांपल मेरे पास है हेपेटिक हेपेटोसाइट्स का एक पूरा लेयर है, तो ये कैसे पाई जाती है, ऐसे प्लेट की फॉर्म में पाई जाती है। So this is called as cord और प्लेट बेटा, इसको हम हेपेटिक कॉर्ड या हेपेटिक प्लेट बोलते हैं। अब hepatic cord and hepatic plate से होता क्या है HEPATIC LOBULE के अंदर, यहाँ पे आपको कुछ अंदर से बेटा ऐसे स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए फॉर यहाँ इधर बना देते हैं, तो आपको कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं। ध्यान से देख लेना इस डायग्राम को, ये बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है। तो आपको ऐसे कुछ स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। हर एक कॉर्नर से बेटा आपको ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, जैसे इस कॉर्नर से भी ऐसे स्ट्रक्चर होगा, तो इस कॉर्नर पे भी ये स्ट्रक्चर होगा बेटा ऐसे, ठीक है, हर एक कॉर्नर से, हाँ। तो इधर भी ये स्ट्रक्चर होगा ऐसे, इस तरीके से, तो एग्जैक्टली इधर भी होगा बेटा सिमिलरली, ठीक है, सेम इधर भी होगा, और वैसे ही इस साइड में भी आपको ये स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, ठीक है ना बच्चा, ऐसे, ठीक है। तो ये जो स्ट्रक्चर आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, these structures बेटा they are called as sinusoids. इनको हम क्या बोलते हैं, sinusoids बोलते हैं। अब साइनोसाइड का फंक्शन क्या है वो हम बाद में पता करेंगे, बट अभी इतना याद रखेंगे कि जो आपको लिवर के अंदर, ठीक है, HEPATIC LOBULE में साइनोसाइड दिखाई दे रहे हैं बेटा, साइनोसाइड वो जगह है जहाँ पे एंटर करता है बेटा hepatic artery and portal vein. मतलब क्या है मेरा इधर कहने का कि मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल हेपेटिक आर्टरी से ब्लड आ रहा है, मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, तो वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड बेटा हेपेटिक आर्टरी से जैसे निकलेगा ना, तो कहाँ पे एंटर करेगा, इस साइड के साइनियोसाइड में एंटर करेगा, ठीक है ना। सो these spaces, इनको हम क्या बोलते हैं, इधर अगर मैग्नीफाई करके लिख दे तो इनको हम sinusoids बोलते हैं, ठीक है ना। These spaces are called as sinusoids. तो साइनोसाइड क्या है रियलिटी में, साइनोसाइड बेटा HEPATIC LOBULE की वो जगह है, या HEPATIC LOBULE के अंदर बेटा वो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जिस ट्यूब के अंदर बेटा किसको डिपॉजिट किया जाता है, इनकमिंग ब्लड को डिपॉजिट किया जाता है। अगर वो इनकमिंग ब्लड बेटा हेपेटिक आर्टरी में है तो वो ब्लड भी इधर ही आएगा, और अगर वो इनकमिंग ब्लड बेटा किस में है, पोर्टल वीन में है, वो ब्लड भी इधर ही आएगा। समझ आया ना। तो सिमिलरली इस वाला ब्लड इधर एंटर करेगा और इधर वाला ब्लड बेटा इधर एंटर करेगा, समझ रहे हैं? तो सेम इधर भी होगा, तो ये वाला ब्लड इधर जाएगा हेपेटिक आर्टरी से, ये वाला ब्लड हेपेटिक आर्टरी का इधर जाएगा, ये वाला ब्लड हेपेटिक आर्टरी का इधर जाएगा और ये वाला ब्लड हेपेटिक आर्टरी का इधर जाएगा। समझ आया ना? सिमिलरली पोर्टल वीन का इधर का ब्लड ऐसे एंटर करेगा, ये पोर्टल ब्लड ऐसे एंटर करेगा, ये पोर्टल ब्लड ऐसे एंटर करेगा और सिमिलरली ये पोर्टल ब्लड ऐसे एंटर करेगा, ठीक है ना। तो ये जो आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, अगर मैं इसको किसी तरह हाईलाइट कर सकता हूँ तो इधर आप देख सकते हैं। सो ये जो आपको यहाँ पे स्पेस दिखाई दे रहा है ना बच्चा, so this space is called as sinusoid. तो अगर आपसे कोई पूछे साइनोसाइड क्या है तो बताएंगे बेटा साइनोसाइड HEPATIC LOBULES के अंदर बेटा एक नैरो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जो हर कॉर्नर में HEPATIC लोब्यूल के पाया जाता है। और इन ट्यूब्स का काम क्या होता है, ये लेते हैं बेटा ब्लड, ठीक है ना, they take blood from hepatic artery and portal vein. तो हेपेटिक आर्टरी का जो ब्लड आएगा या पोर्टल वीन का जो ब्लड आएगा बेटा, तो वो किस में आता है, वो इन्हीं HEPATIC LOBULES में आता है। तो मैंने यहाँ पे दो को हाईलाइट किया, आप बाकी सब कुछ खुद ही समझ गए, ठीक है ना। अब जब ब्लड, चाहे वो पोर्टल ब्लड है या चाहे वो बेटा हेपेटिक आर्टरी का ब्लड है, जब वो एंटर करता है ना बेटा HEPATIC लोब्यूल में, तो वो ब्लड ऐसे फ्लो करेगा, मतलब ब्लड अंदर की तरफ फ्लो कर रहा है ऐसे, ठीक है, ये ब्लड ऐसे फ्लो करेगा, समझ आ रहा है। सिमिलरली बेटा इधर का ब्लड भी ऐसे ही फ्लो करेगा। तो ब्लड फ्लो किसकी तरफ कर रहा है, तो ब्लड फ्लो बेटा सेंटर ऑफ HEPATIC लोब्यूल की तरफ फ्लो कर रहा है ऐसे, अब देखिए, ठीक है। और ये ब्लड फ्लो करने के बाद किस में एंटर करेगा बेटा, एक बीच वाली ब्लड वेसल में एंटर करेगा जो सेंटर में पाई जाती है blood vessel, and this blood vessel is called as, इस ब्लड वेसल को हम क्या बोलते हैं, this is called as central vein बेटा। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम सेंट्रल वीन बोलते हैं, इसको हम नाम देते हैं सेंट्रल वीन, ठीक है। या इसका और एक नाम भी है बेटा, this is also called as intralobular vein बेटा, इंट्रालोब्यूलर वीन, ठीक है ना। तो मतलब जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड अंदर आया या जो न्यूट्रिएंट रिच ब्लड अंदर आया वो लिवर में चला गया, लिवर के अंदर बेटा वो पहुंच गया HEPATIC LOBULES के अंदर। अब जैसे ही ब्लड बेटा HEPATIC लोब्यूल में आगे बढ़ेगा ना, इसके अंदर अगर एक्स्ट्रा फूड है तो वो डिपॉजिट करेगा इधर, इसके अंदर अगर कोई टॉक्सिक है तो वो इधर डिपॉजिट होगा, इसके अंदर अगर एक्स्ट्रा फैट है वो इधर डिपॉजिट होगा, इसके अंदर एक्स्ट्रा ग्लूकोज है वो इस कैविटी में डिपॉजिट होगा। आप समझ रहे हैं ना। तो मतलब जो भी चीज़ें बेटा इस ब्लड के अंदर एक्स्ट्रा में थी जिनको हम हटाना चाहते थे, तो वो कैसे हटेंगी बेटा, जब ब्लड बेटा पेरिफेरी से सेंटर की तरफ आएगा ना, तो इस ब्लड को बाहर बाद में कौन निकालेगा, हेपेटिक वीन निकालेगा, समझ आ रहा है ना। लेकिन हेपेटिक वीन का कनेक्शन कहाँ पे पाया जाता है, सेंटर में, तो ब्लड सेंटर की तरफ ही जाएगा। और जब ये ब्लड सेंटर की तरफ जा रहा होगा ना, इस दौरान बेटा हम इस ब्लड को फिल्टर करते हैं।
और जो भी चीज़ें हम फिल्टर करते हैं ना वो हम कहाँ पर डालते हैं, वो हम इस स्पेस में डाल देते हैं बेटा। समझ आ रहा है ना? अब इस स्पेस में क्यों डालते हैं वो भी हम थोड़ी देर में देखेंगे, बट यहाँ पे याद रखेंगे कि ब्लड चाहे पोर्टल ब्लड हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, या चाहे हेपेटिक आर्टरी वाला ब्लड हो, तो वो ब्लड बेटा हेपेटिक लोब्यूल में अंदर की तरफ फ्लो करता है। So this flow of blood is called as centripetal flow of blood बेटा। सो that means हमारे साइन्यूसाइड के अंदर जो ब्लड आगे बढ़ता है बेटा वो किस तरीके से बढ़ता है, सेंट्रीपीटल फ्लो के तरीके से बढ़ता है बेटा। तो ये सेंट्रीपीटल फ्लो होता है, मतलब ब्लड अंदर की तरफ जा रहा है। क्लियर है? अब जब आप बेटा ये बीच वाली स्पेस को देखेंगे ना, अगर मैं यहाँ पे इसको हाईलाइट कर देते हैं तो इस बीच वाली स्पेस के अंदर कुछ सेल्स पाई जाती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे बना लेता हूँ, तो यहाँ पे आपको कुछ सेल्स देखने को मिलती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये देख लीजिए आप, एक मिनट थोड़ा दूर बना देता हूँ। ये आपको यहाँ पे कुछ सेल्स दिखाई दे रहे हैं ऐसे, ठीक है। और यहाँ पे भी आपको ऐसे इस साइड में बेटा सेल्स मिलेंगे ऐसे। तो ये आपको सेल्स दिखाई दे रही है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे भी ये सेल्स होंगे इस तरीके से। तो अब तो हम हर जगह नहीं बना सकते हैं, बाद में मैं आपको अलग एक डायग्राम जो मैंने ऑलरेडी बनाया वो दिखा दूंगा, बट अभी समझने के लिए ये हम डायग्राम इधर बना रहे हैं। तो ये अगेन सेल्स है इधर, ठीक है ना, और फिर इधर भी ऐसे ही सेल्स होंगी बच्चों, ये सेल्स, ठीक है ना। तो ये जो सेल्स आपको दिखाई दे रहे हैं अंदर बेटा हेपेटिक लोब्यूल में, इन सेल्स को हम नाम देते हैं हेपेटोसाइट्स बेटा। तो ये कौन सी सेल्स है, हेपेटोसाइट्स बेटा, है ना। तो ये हेपेटोसाइट आप ध्यान से देखिए किस फॉर्म में, एक लेयर की फॉर्म में है ना, ठीक है, एक स्ट्रेट लेयर की फॉर्म में, एक रेडियल पैटर्न की फॉर्म में है। So this layer of hepatic cells बेटा, इसको हम हेपेटिक कॉर्ड बोलते हैं। This is called as hepatic cord, है ना। तो हर एक सेल को हम हेपेटिक सेल बोलते हैं, लेकिन पूरी लेयर जो है ना, so this whole layer is called as hepatic cord बेटा, इसको हम हेपेटिक कॉर्ड बोलते हैं। यहाँ तक तो समझ आ ही गया होगा आपको, ठीक है। अब ध्यान से देखिए होता क्या है, ये जो आप साइनोसाइड देख रहे हैं ना, साइनोसाइड एक्चुअल में क्या है बेटा, ये कैपिलरी है, जो कैपिलरी कहाँ पर एंटर करती है बेटा, जो हेपेटिक लोब्यूल के अंदर एंटर करती है, ठीक है ना। तो ये कैपिलरी जब हेपेटिक लोब्यूल के अंदर एंटर करती है तो ये कैपिलरी के अंदर क्या है, इसके अंदर ब्लड है, है ना, both pure and impure blood है। तो जब ये ब्लड अंदर की तरफ फ्लो करता है ना, because capillary का वॉल एकदम थिन होता है, इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ समझाने के लिए। कैपिलरी की वॉल एकदम कैसी होती है, पतली वॉल होती है। तो जब ये ब्लड बेटा कैपिलरी के थ्रू या साइनोसाइड के थ्रू अंदर की तरफ फ्लो करेगा, because इसको पता है बेटा मेरे को बॉडी में या लिवर से फिर बाद में बाहर जाना है, तो लिवर से बाहर कहाँ से आएगा बेटा, हेपेटिक वीन से बाहर आएगा। लेकिन हेपेटिक वीन तक पहुँचते पहुँचते क्या हो जाता है, इसमें से ब्लड क्यों क्या जाए, फिल्टर किया जाए, मतलब ब्लड इससे बाहर आएगा, सॉरी not blood, blood आगे बढ़ेगा बेटा, तो ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा है तो वो प्लाज्मा बेटा इससे बाहर आएगा, ठीक है, फिर अंदर जाएगा, फिर बाहर आएगा। तो अगर इसको दिखा दूं मैं किसी तरीके से, इधर इसको ऐसे समझ लीजिए, तो ये हमारा ब्लड है मान लीजिए, ठीक है। तो ब्लड से प्लाज्मा क्या आ रहा है, प्लाज्मा बाहर आ रहा है, because इसके पास छोटे छोटे पोर्स पाए जाते हैं, तो उन पोर से बेटा प्लाज्मा बाहर आता है, because सारा फूड, सारा टॉक्सिन मटेरियल, सारा ग्लूकोज, सारा अमीनो एसिड या जो भी फूड मटेरियल है वो सब प्लाज्मा में है ना। तो हमें उसी प्लाज्मा को क्या करना है, फिल्टर करना है। तो वो हम कैसे करते हैं, प्लाज्मा बेटा इस कैपिलरी से बाहर आएगा, इस साइनोसाइड से बाहर आएगा, लेकिन वो सारा प्लाज्मा बेटा बाहर जब आएगा ना, उसमें से कुछ प्लाज्मा वापस जाएगा, है ना, फिल्टर होने के बाद, फिर थोड़ा बहुत फिर से बाहर बाहर आएगा, फिर वापस चला जाएगा, फिर बाहर आएगा और फिर वापस चला जाएगा। तो ऐसे कंटिन्यूसली क्या होता रहता है, in and out movement of plasma होता रहता है। मतलब ब्लड का प्लाज्मा थोड़ा बहुत बाहर जा रहा है, फिर अंदर आ रहा है, फिर बाहर जा रहा है, फिर अंदर आ रहा है, तो ऐसे रिपीटेडली होता रहेगा बच्चा, समझ आया ना। लेकिन जिस स्पेस में ये बाहर आ रहा है ना, अगर इसको हम हाईलाइट करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बेटा हेपेटिक कॉर्ड और साइनोसाइड के बीच में आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये खाली जगह दिखाई दे रही है, ये स्पेस दिखाई दे रही है जिसको मैंने येलो कलर दिया बेटा, ठीक है। और ये आपको इधर से भी दिखाई दे रही है एम्प्टी स्पेस, है ना, ये देखिए बच्चा, ये एम्प्टी स्पेस दिखाई दे रहा है इधर। सो this empty space जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, इसको हम नाम देते हैं बच्चा, ये इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। So this is called as space of Disse बेटा, तो मैं इधर हाईलाइट कर देता हूँ। तो इसको हम क्या बोलते हैं, this is called as space of Disse. इसको हम क्या बोलते हैं, स्पेस ऑफ डाइसी बोलते हैं। तो मतलब जब साइनोसाइड से ब्लड का फिल्ट्रेशन शुरू हुआ तो ब्लड का अब आरबीसी तो बाहर नहीं आ सकता, डब्ल्यूबीसी तो बाहर नहीं आ सकता, प्लेटलेट तो बाहर नहीं आ सकता, तो बाहर कौन आएगा, ब्लड का प्लाज्मा वाला पार्ट बाहर आएगा, ठीक है ना, लिक्विड वाला पार्ट बाहर आएगा। तो प्लाज्मा जैसे बाहर आएगा ना, तो मान लो फॉर एग्जाम्पल इस प्लाज्मा के अंदर बहुत सारा ग्लूकोज था, तो उस ग्लूकोज को कौन पकड़ेगी बेटा, हेपेटोसाइट्स पकड़ेंगी, तो उन्होंने ग्लूकोज को एब्जॉर्ब कर दिया, ठीक है। तो जो ब्लड वापस जाएगा, जो प्लाज्मा वापस जाएगा, that means अब उसके कंपैरिजन में बेटा, पहले के कंपैरिजन में उसके पास क्या होगा, कम ग्लूकोज होगा। मान लो जब ये ब्लड प्लाज्मा पहली बार बेटा स्पेस ऑफ डाइसी में आया था, इसके पास वन थाउजेंड ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स थे। वन थाउजेंड में मान लो फॉर एग्जाम्पल पाँच को हमने एब्जॉर्ब, पाँच सौ को हमने एब्जॉर्ब कर दिया, तो रिमेनिंग जो प्लाज्मा वापस जाएगा ना उसमें कितने ग्लूकोज होंगे, पाँच सौ होंगे बेटा। दैट में हमने ग्लूकोज के अमाउंट को डिक्रीज कर दिया।
सिमिलरली मान लो इस ब्लड के अंदर बेटा जब प्लाज्मा अंदर आया तो इस प्लाज्मा के अंदर 1000 प्रोटीन मॉलिक्यूल्स थे। देखिए हमको इतने प्रोटीन्स नहीं चाहिए, हमको इतने अमीनो एसिड्स नहीं चाहिए, तो हमने कुछ को कहाँ पे एब्जॉर्ब कर दिया बेटा, हेपेटोसाइट्स में एब्जॉर्ब कर दिया। तो मतलब हेपेटोसाइट का काम क्या होता है, जो भी प्लाज्मा स्पेस ऑफ डाइसी में आएगा साइनोसाइड से बेटा, तो उस प्लाज्मा का अंदर या उस प्लाज्मा के अंदर जो भी एक्सेस मटेरियल होगा, चाहे वो फूड मटेरियल है, चाहे वो प्रोटीन है, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट है, चाहे वो फैट है या कोई टॉक्सिक मटेरियल है, उन सारे मटेरियल्स को कौन एब्जॉर्ब करेगा, हेपेटोसाइट्स एब्जॉर्ब करेंगे बच्चा। समझ आया ना। तो हेपेटोसाइट इस साइड से, ये आपको दिखा है, ये वाला मेम्ब्रेन जो होता है ना हेपेटोसाइट का, जिस मेम्ब्रेन के पास बेटा कौन है, स्पेस ऑफ डाइसी है, इस मेम्ब्रेन के थ्रू हेपेटोसाइट्स क्या करती है, इस फूड मटेरियल को एब्जॉर्ब करती है बेटा। आप देख सकते हैं एक लेयर ऑफ सेल या एक मेम्ब्रेन की लेयर बेटा डाइसी के तरफ है और एक मेम्ब्रेन बेटा डाइसी से दूर है। लेकिन Absorption का काम किसका होता है बेटा, हेपेटोसाइट की उस लेयर का होता है जो किसके पास होती है बेटा, स्पेस ऑफ डाइसी के पास होती है। समझ आया। तो मतलब स्पेस ऑफ डाइसी में जैसे प्लाज्मा आया तो इन शॉर्ट प्लाज्मा का क्या हुआ, फिल्ट्रेशन हुआ। प्लाज्मा में जो भी चीज़ एक्सेस था वो किस में चला गया बेटा, वो हेपेटोसाइट्स में चला गया। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होता है बच्चा कि जब प्लाज्मा स्पेस ऑफ डाइसी में आता है ना, प्लाज्मा ऑफ डाइसी के अंदर, स्पेस ऑफ डाइसी के अंदर प्लाज्मा आने के बाद सारा प्लाज्मा वापस रिटर्न नहीं हो पाता है। मान लो फॉर एग्जांपल यहाँ पे आ गए थे, for example one litre of plasma, समझने के लिए one one litre of plasma बेटा स्पेस ऑफ डाइसी में है, समझने के लिए, ये कोई प्रॉपर फिगर नहीं है, समझने के लिए मान लेते हैं कि एक लीटर प्लाज्मा कहाँ पे आया, स्पेस ऑफ डाइसी में आया, ठीक है ना। अब उसमें से मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आधा लीटर वहाँ चला वापस चला गया, कहाँ, किस में, साइनोसाइड में। सो that mean बेटा वो वापस ब्लड का हिस्सा बन गया, और वो ब्लड का हिस्सा बनने के बाद कहाँ चला जाएगा, वीन में चला जाएगा। वीन से बेटा वो बॉडी से बाहर हार्ट में पहुंचेगा और फिर अगेन बेटा बॉडी के अंदर उसको क्या किया जाएगा, सर्कुलेट किया जाएगा। लेकिन जो यहाँ पे थोड़ा बहुत प्लाज्मा बच जाता है, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल ऐसे समझ जाता हूँ मैं कि मान लो फॉर एग्जाम्पल ये थोड़ा बहुत प्लाज्मा इधर बच गया बेटा, है ना, ये थोड़ा थोड़ा सा आपको दिखाई दे रहा है। सो ये कुछ स्मॉल अमाउंट ऑफ प्लाज्मा कहाँ पे रह गया, ये स्पेस ऑफ डाइसी में रह गया बेटा, ठीक है ना। सो ये जो रिमेनिंग प्लाज्मा है ना, ये रिमेनिंग प्लाज्मा बेटा कन्वर्ट होता है किसके अंदर, और एक स्पेशल फ्लूइड के अंदर जो बॉडी में हमारे पाया जाता है, that fluid is called as lymph बेटा। उसको हम क्या बोलते हैं, लिम्फ बोलते हैं। सो that means lymph का फॉर्मेशन हमारे लीवर में होता है, ठीक है ना। और लीवर में हमारी बॉडी के अंदर बेटा लिम्फ का फॉर्मेशन कहाँ होता है, स्पेस ऑफ डाइसी में होता है बेटा, समझ आया ना। और वो लिम्फ कैसे बनता है, वो बनता है बेटा by the filtration of plasma. Because सारा प्लाज्मा बेटा वापस साइनोसॉइड में नहीं रिटर्न हो पाता है, जो रिमेनिंग प्लाज्मा पीछे रह गया वो रिमेनिंग प्लाज्मा क्या बनाता है, वो लिम्फ बनाता है, समझ आया ना। अब ये जो लिम्फ यहाँ पे बन गया ना, ये लिम्फ क्या करता है, ये हेपेटोसाइट से बाहर आएगा या HEPATIC LOBULE से बाहर आएगा बेटा। लेकिन बाहर आने का जो डायरेक्शन होगा ना, ध्यान से देख लेना, बाहर आने का जो डायरेक्शन होगा बेटा वो ऐसे होगा, देखिए ध्यान से, तो ये ऐसे बाहर आएगा, तो मतलब ये सेंटर से क्या आ रहा है, बाहर की तरफ आ रहा है, दिख रहा है ना। ब्लड कैसे जा रहा था, ब्लड बाहर से अंदर जा रहा था, लेकिन ये जो लिम्फ आपको दिखाई दे रहा है बेटा, तो लिम्फ क्या कर रहा है, अंदर से बाहर जा रहा है, समझ आ रहा है ना। और जैसे ही लिम्फ बेटा अंदर से बाहर आएगा ना, तो इसको कलेक्ट करने का काम, इसको जमा करने का काम और एक वेसल का होता है बेटा, जो आपको यहाँ पे मिलती है, जो हमने पहले नहीं बनाई थी। This vessel is called as lymphatic vessel बेटा। तो मतलब ये लिम्फ किस में चला जाएगा, ये लिम्फेटिक वेसल में चला जाएगा, फिर लिम्फेटिक सिस्टम का हिस्सा बनेगा बेटा। तो ब्लड आ रहा था बाहर से अंदर, हमने उसको सेंट्रीपिटल बोला था, लेकिन लिम्फ क्या हो रहा है बेटा, अंदर से बाहर जा रहा है, दिख रहा है ना, लिम्फ बेटा अंदर से बाहर जा रहा है। सो that means बेटा इसको हम क्या बोलेंगे, सेंट्रीफ्यूगल बोलेंगे बेटा। तो इसका मूवमेंट कैसा होता है, सेंट्रीफ्यूगल होता है, इसका सेंट्रीफ्यूगल फ्लो होता है। समझ आई बात, क्लियर। सो that means बेटा यहाँ पे खाली दो वेसल्स नहीं होंगे, यहाँ पे तीसरा वेसल कौन सा होगा, अब लिम्फेटिक वेसल भी होगा या लिम्फेटिक ब्रांच भी होगा बेटा। तो ये देख लीजिए, इधर लिम्फेटिक ब्रांच है, ठीक है ना, इधर और एक लिम्फेटिक ब्रांच है, इधर और एक लिम्फेटिक ब्रांच है, और इधर और एक लिम्फ। और इन लिम्फेटिक ब्रांच का काम क्या होता है, जो अंदर लिम्फ फॉर्मेशन हो रहा है बेटा स्पेस ऑफ डाइसी में by the filtration of plasma, उस लिम्फ को क्या करना, कलेक्ट करना बच्चा। समझ आया। अब अगेन आते हैं बेटा हेपेटोसाइट्स पे। अब हेपेटोसाइट्स जो होती है, मैंने अभी आपको बोला हेपेटोसाइट्स के दो मेम्ब्रेन्स होते हैं, ठीक है। एक मेम्ब्रेन वाला हिस्सा जो स्पेस ऑफ डाइसी की तरफ है, एंड दूसरा मेम्ब्रेन वाला हिस्सा जो स्पेस ऑफ डाइसी से दूर है। तो ये वाला ये हिस्सा हो गया ना इधर से बचा। तो ये हेपेटोसाइट क्या करती है बेटा, जो नेक्स्ट लेयर ऑफ मेम्ब्रेन होता है ना, ये इस मेम्ब्रेन से सिक्रीट करती है एक इंपॉर्टेंट फ्लूइड को। तो मान लो फॉर ये फ्लूइड बेटा इधर से सिक्रीट हो रहा है, जो इस स्पेस में अंदर आएगा, ठीक है ना। This fluid is called as bile बेटा। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बाइल बोलते हैं। ध्यान से देखो बच्चा, तो बाइल इधर से सिक्रीट हो रहा है, है ना, और ऑफकोर्स इधर से भी होगा बेटा। तो इस स्पेस को हम क्या बोलते हैं, सॉरी इस फ्लूइड को हम क्या बोलते हैं बेटा, this is called as bile. अब जिस स्पेस में बाइल सिक्रीट हो रहा है, आप दिख रहे हैं ना यहाँ पे एक स्पेस दिखाई दे रही है, बीच में एक बड़ी सी खाली जगह दिखाई दे रही है। तो जिस खाली जगह में बाइल को सिक्रीट किया जाता है ना, this is called as bile canaliculi बेटा, ठीक है। तो सबसे पहले याद रखेंगे ये फ्लूइड जो यहाँ पे निकल रहा है, इस फ्लूइड को हम क्या बोलते हैं, ये बाइल है बेटा, ये बाइल हो गया, ठीक है ना। और जिस स्पेस में ये बाइल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी स्पेस आपको बीच में दिखाई दे रही है ना, तो इसी स्पेस में तो बाइल जमा होगा बेटा। So this space is called as bile canaliculi बेटा। तो कहाँ पे इसको हम दिखाते तो चलो इधर दिखाता तो इस स्पेस को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बाइल कैनालिक्यूली बोलते हैं बेटा, बाइल कैनालिक्यूली बेटा, ठीक है ना। अब बाइल कैनालिक्यूली के अंदर जब बाइल बनाया जाता है ना, तो बाइल भी क्या करता है बेटा, वो ऐसे बाहर आता है। ध्यान से देखो, इधर से बाहर आएगा ऐसे, तो मतलब वो भी क्या फ्लो दिखा रहा है, सेंट्रीफ्यूगल फ्लो दिखा रहा है, अंदर से बाहर की तरफ आ रहा है। तो जब ये बाइल बेटा हेपेटिक लोब्यूल से बाहर आएगा तो इसको कलेक्ट करने के लिए ऑफकोर्स क्या मिलेगा आपको, एक और स्ट्रक्चर मिलेगा बेटा, ठीक है ना। This structure is called as bile duct बेटा, इसको हम क्या बोलते हैं, बाइल डक्ट बोलते हैं। सो that means बेटा हर जगह पे आपको और एक स्ट्रक्चर मिलेगा and that structure is called as bile duct. आप समझिए इस चीज़ को ध्यान से, मतलब हेपेटिक लोब्यूल बेटा अकेले नहीं होता, hepatic lobule is always surrounded by four important structures बेटा, जिसमें से एक है हेपेटिक आर्टरी, दूसरा है पोर्टल वीन, तीसरा है लिम्फेटिक वेसल बेटा, एंड चौथा क्या होता है, हेपेटिक डक्ट होता है। तो अगर मैं इसको इधर हाईलाइट कर दूँ ना, तो ये हमारे पास क्या है, ये किसका ब्रांच था बेटा, ये किसका ब्रांच है, ये हेपेटिक आर्टरी का ब्रांच है बेटा, सॉरी हेपेटिक, not hepatic, ये पोर्टल वीन का ब्रांच है, पोर्टल वीन का ब्रांच है बेटा, है ना, जो ब्लड अंदर की तरफ ला रहा है, ठीक है। ये किसका पार्ट है बेटा, ये हेपेटिक आर्टरी का पार्ट है, अगेन अंदर की तरफ जा रहा है हेपेटिक आर्टरी, ये भी अंदर ही जा रहा है, ठीक है। ये लिम्फेटिक वेसल है बेटा जो बाहर आ रहा है, तो अगर मैं एरो से इधर दिखाऊं तो ये ऐसे दिखाएंगे, तो ये बाहर आ रहा है एंड ऑफ कोर्स ये भी बाहर ही आ रहा है, तो दो चीज़ें अंदर जा रही है और दो चीज़ें बाहर आ रही है बेटा, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, this is called as lymphatic, इसको हम लिम्फेटिक डक्ट बोलते हैं बेटा, ठीक है। और फाइनली लास्ट वाला क्या है, this is bile duct, this is bile duct, जो क्या करता है, जो एक बाइल कैनालिक्यूली से बाइल को क्या करता है, कलेक्ट करता है। मतलब इस बाइल, इस बाइल कैनालिक्यूली का बाइल जाएगा इधर, इस बाइल कैनालिक्यूली का बाइल जाएगा इधर, इस बाइल कैनालिक्यूली का बाइल जाएगा इधर, इसका बाइल जाएगा इधर, इसका बाइल जाएगा इधर और इसका बाइल जाएगा इधर बेटा, समझ रहे हैं ना, ऐसे। तो सिमिलरली बेटा इसका प्लाज्मा जाएगा इधर, इसका प्लाज्मा जाएगा इधर, इसका प्लाज्मा जाएगा इधर, इसका प्लाज्मा जाएगा इधर, and so on and so forth, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है बेटा, एक स्ट्रक्चर मिल रहा है जो चार चीज़ों का बना है, दिख रहा है ना। तो this is a structure बेटा which is formed of four different things बेटा। तो इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, this is called as hepatic triad, इसको हम बोलते हैं हेपेटिक टेट्राड बेटा, not triad, T E T R, इसको हम हेपेटिक टेट्राड बोलते हैं। तो हेपेटिक टेट्राड में क्या क्या आता है याद रखें, तो हेपेटिक टेट्राड में आता है bile duct, lymphatic duct, hepatic artery and portal vein आती है बच्चा, समझ आया। कुछ बुक्स ट्रायड लिखता है बट ट्रायड नहीं होता, रियलिटी में टेट्राड होता है बच्चा, समझ आया। तो बाइल का फ्लो कैसे होता है बेटा, इनसाइड टू आउटसाइड, लिम्फ का flow inside to outside, blood का flow from outside to inside. अब अगर आपको याद हो बेटा, मैंने आपको बोला था ना थोड़ी देर लास्ट क्लास में मैंने आपको बोला था कि राइट हेपेटिक, अगर हम इधर चले वापस, तो मैंने आपको इस इस जगह पे बोला था, मैंने बोला था इस पूरे एरिया का बाइल कहाँ आएगा, राइट हेपेटिक डक्ट में आएगा। इस पूरे एरिया का बाइल कहाँ आएगा, लेफ्ट हेपेटिक डक्ट में आएगा। सो ये राइट हेपेटिक डक्ट कैसे बनता है, ये बनता है बेटा by the combination of bile ducts, जो कहाँ पे बनते हैं बेटा, इस पूरे हिस्से में बनते हैं। मतलब इस पूरे हिस्से में जितने भी क्या होंगे, HEPATIC LOBULES होंगे, उनके जितने भी बाइल डक्ट्स होंगे वो सारे बाइल डक्ट फाइनली जुड़ के क्या बनाएंगे बेटा, राइट हेपेटिक डक्ट बनाएंगे। सिमिलरली इधर के सारे बाइल डक्ट जुड़ के क्या बनाएंगे, लेफ्ट हेपेटिक डक्ट बनाएंगे। तो इनका सारा बाइल इधर जाएगा, इनका सारा बाइल इधर जाएगा बेटा। समझ आया बच्चा? So this is the structure of hepatic lobule बच्चा, और HEPATIC LOBULE कैसे काम करता है और इसमें क्या क्या स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं। तो I hope आपको HEPATIC LOBULE समझ आ गया होगा। तो ये इसका एग्जैक्ट डायग्राम है जो आप इधर देख सकते हैं। तो अगर आप इसको भी लेबल करना चाहें, ठीक है, तो कैसे लेबल कर सकते हैं बेटा, तो सबसे पहले आप खुद आइडिया लगाइए ये क्या है। तो this is hepatic hepatic sinusoid बेटा, है ना, ये हेपेटिक साइनोसाइड हो गया। येलो कलर में जो आपको चीज़ दिखाई दे रही है बेटा, चलो उसको अलग से मैं हाईलाइट करता हूँ, ग्रीन से हाईलाइट करता हूँ उसे। तो ये जो येलो कलर चीज़ दिखाई दे रही है ये क्या है बेटा, this is space of space of Disse बेटा, ये स्पेस ऑफ डाइसी हो गया, ठीक है। ये जो आपको सेल्स दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारी सेल्स दिखाई दे रहे हैं बीच में, ये क्या है बेटा, they are hepato hepatocytes, तो ये हेपेटोसाइट्स होती है, ठीक है ना। अब ये जो बीच में आपको पिंक कलर स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ये क्या है बेटा, this is bile canaliculi बेटा, ठीक है ना। सेंटर में जो ये चीज़ दिखाई दे रही है ब्लू कलर में, ये क्या है, ये है सेंट्रल वीन, या इसको इंटरलोब्यूलर वीन भी आप बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो इधर से किसका फ्लो होगा बेटा, इधर से फ्लो होगा ब्लड का, जो अंदर की तरफ जाएगा, तो ब्लड ऐसे फ्लो करेगा बेटा, है ना, ब्लड ऐसे फ्लो करेगा, ठीक है। अब इस एरिया में कौन फ्लो करेगा, इधर से बेटा फ्लो कर रहा है लिम्फ, तो लिम्फ बाहर की तरफ फ्लो करेगा बेटा ऐसे, ठीक है ना। और बाइल जूस भी कैसे फ्लो करेगा, बाहर की तरफ फ्लो करेगा, समझ आया। और यहाँ पे आपको क्या मिलेगा बेटा, यहाँ पे आपको मिलेंगे चार चीज़ें। आपको मिलेगा लिम्फेटिक वेसल मिलेगा, है ना, पोर्टल वीन मिलेगा, हेपेटिक आर्टरी मिलेगी और बाइल डक्ट मिलेगा बेटा। तो इस चीज़ को आप क्या बोलेंगे, this is called as hepatic triad बेटा, सॉरी हेपेटिक टेट्राड, hepatic tetrad, hepatic tetrad, ठीक है। So this is the structure of hepatic lobule. अब इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए किसी को भी, क्लियर। अब और एक चीज़ यहाँ पे याद रख लीजिए कि जो sinusoids होती है ना बेटा, ठीक है ना, sinusoids के अंदर हेपेटिक सेल तो आसपास में है ही, ठीक है, बट बिसाइड्स हेपेटिक सेल्स बेटा इन sinusoids के अंदर और एक सेल भी पाया जाता है। चलो इससे बना देते हैं, यहाँ पे आपको और एक सेल भी मिलेगा, तो इधर बना देता। तो यहाँ पे आपको बेटा कुछ और सेल्स भी मिलती है, खतरनाक सेल्स होती है, ऐसे मैक्रोफेज्स होती है बेटा। सो these macrophage जो साइनोसाइड को लाइन करती है, ठीक है। साइनोसाइड में तो नॉर्मली हेपेटिक सेल्स है, बट हेपेटिक सेल्स के अलावा आपको साइनोसाइड के आसपास और एक सेल मिलती है, इसको हम नाम देते हैं बेटा reticulo endothelial cell, reticulo endothelial cell, या इसको हम बेटा कफर सेल भी बोलते हैं। इसको हम कफर, ये मैक्रोफेज होती है जो क्या करती है, बैक्टीरिया वैक्टीरिया अगर है कोई उसको क्या करेगी, डाइजेस्ट करेगी बेटा। समझ आया? So this is all about hepatic lobule बेटा। अब ओवरऑल HEPATIC LOBULE ने क्या किया, ओवरऑल HEPATIC LOBULE ने digestion के अकॉर्डिंग बेटा क्या बनाया, बाइल बनाया बेटा, ठीक है ना। तो अगर हम इधर आते हैं तो HEPATIC LOBULE ने क्या किया बच्चा फाइनली अभी, तो HEPATIC LOBULE से किसका फॉर्मेशन हुआ, बाइल का फॉर्मेशन हुआ बेटा, ठीक है ना, या बाइल जूस आप बोल दो, बाइल जूस का फॉर्म। अब ये बाइल जूस कैसे पहुंचेगा ड्यूडेनम में, वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो याद रखेंगे बाइल क्या होता है बेटा, सिक्रीशन ऑफ लिवर को हम क्या बोलते हैं, सिक्रीशन ऑफ लिवर को हम क्या बोलते हैं, सिक्रीशन ऑफ लिवर को हम बाइल बोलते हैं, पहले तो याद रखें, ठीक है। नेक्स्ट याद रखेंगे बाइल एक ऐसा डाइजेस्टिव जूस है जिसमें कोई एंजाइम नहीं होता है बेटा, no enzyme present in bile, no enzyme in bile बेटा, बाइल में कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं होता, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे। कितना बाइल निकलता है बेटा, राउंड अबाउट 600 टू 1200 ml के आसपास बाइल निकलता है बेटा, ठीक है ना, पर डे। तो हर दिन इतना बाइल का प्रोडक्शन होता है एवरेज में बेटा, ठीक है ना। बाइल का पीएच कितना होता है, इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए पूछा जाता है, तो इनका पीएच बेसिक होता है 7.7 टू 8.0 इसका पीएच होता है बेटा, ठीक है। एंड बाइल क्या है बेटा, बाइल एक एंटीसेप्टिक है, एंटीसेप्टिक है मतलब पैथोजन को मारने की क्षमता है इसमें। इमल्सिफाइंग है, इमल्सिफाइंग है, इमल्सिफाइंग का मतलब होता है बेटा जो फैट की digestion में मदद करेगा by the process of emulsification, वो कैसे करता है वो हम आगे देख लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया बाइल के बारे में। अब बाइल के कंपोजिशन की अगर बात करें कि बाइल का कंपोजिशन क्या है, बाइल किस चीज़ से बनता है, तो कंपोजिशन देख लेते हैं बेटा फटाफट।
तो याद रखेंगे बाइल के अंदर आपको क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले बेटा वाटर मिलता है, तो बाइल के अंदर आपको वाटर मिलेगा, ठीक है। बाइल के अंदर बेटा आपको सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट मिलेगा, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट मिलेगा। इसके अलावा बेटा बाइल के अंदर आपको बाइल सॉल्ट मिलते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में पूछे जाते हैं। बाइल सॉल्ट्स मिलते हैं इसके अंदर, बाइल सॉल्ट मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल कौन कौन सा सॉल्ट मिलता है, इनका नाम याद रख लेना प्लीज़। एक को हम बोलते हैं बेटा सोडियम ग्लाइकोकोलेट, सोडियम ग्लाइकोकोलेट, ठीक है, एक सॉल्ट है। एंड दूसरा होता है बेटा सोडियम टॉरोकोलेट, सोडियम टॉरोकोलेट। इनको हम बाइल सॉल्ट्स बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा बेटा आपको बाइल के अंदर क्या मिलेंगे, बाइल पिगमेंट मिलेंगे, बाइल पिगमेंट्स मिलेंगे, ठीक है। तो बाइल पिगमेंट कौन कौन सा होता है वो हम ऑलरेडी जानते हैं बेटा, हमने स्प्लीन के अंदर देखा था उनको लास्ट क्लास में। तो एक है बिलिरुबिन और एक है बिलिवर्डिन, ठीक है। तो इनको हम बाइल पिगमेंट्स बोलते हैं, एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखेंगे बाइल पिगमेंट कौन कौन सा होता है, ठीक है। फाइनली आपको लास्ट चीज़ जो मिलती है बेटा बाइल में, दे आर बाइल एसिड्स. तो हमको मिलते हैं बाइल एसिड्स, ठीक है, बाइल एसिड्स मिलते हैं। और कौन कौन सा बाइल एसिड होता है, तो नॉर्मली तीन बेसिक बाइल एसिड्स पाए जाते हैं। तो पहले को हम नाम देते हैं बेटा कोलिक एसिड, कोलिक एसिड। दूसरे को हम बोलते हैं बेटा deoxycholic acid, deoxycholic acid. And तीसरे को हम बोलते हैं बेटा chenodeoxycholic acid, cholic acid, ठीक है। तो इनको हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं, बाइल एसिड्स बोलते हैं। तो ये है कंपोजिशन किसका, बाइल जूस या बाइल सिक्रीशन का बेटा। So this is the composition of bile जो आप अच्छे से याद रखेंगे बच्चा, ठीक है। तो ये कंपोजिशन हो गया बाइल का, समझ आया यहाँ तक। अब अच्छा, यहाँ पे और एक चीज़ भी याद रख लेना कि जो कभी-कभी मैं भी पूछा जाए, बिलीरुबिन जो होता है ना बेटा, बिलीरुबिन ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। Bilirubin is green in colour and जो बिलीवर्डिन होता है ना, ये येलो कलर का होता है, ठीक है। तो bilirubin is green in colour and biliverdin is yellow in colour बेटा, ठीक है। तो चलिए ये हो गया हमारा कंपोजिशन ऑफ बाइल बेटा। अब हम आते हैं किसकी तरफ, फंक्शन ऑफ लीवर की तरफ बेटा, ठीक है। फंक्शन ऑफ लीवर, तो पहला फंक्शन जो लीवर का होता है वो होता है सिक्रीशन ऑफ बाइल बेटा। जैसे आपने अभी देखा तो लीवर क्या करता है, सिक्रीशन ऑफ बाइल करता है, सिक्रीशन ऑफ बाइल, ठीक है ना बच्चा। और बाइल का सिक्रीशन ज़रूरी क्यों है, बिकॉज ये फैट की digestion में मदद करता है, जिसको हम इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट बोलते हैं, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट मतलब फैट की digestion होती है तो उस digestion में कौन मदद करता है, बाइल मदद करता है। सेकेंड इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो बाइल की होती है बेटा वो होता है कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म। कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म मतलब ये कार्बोहाइड्रेट की digestion में या उनके स्टोरेज में क्या करता है मदद, या तो उसको तोड़ने में मदद करेगा या तो उसको स्टोर करने में मदद करेगा बेटा, ठीक है। मेटाबॉलिज्म लिखा हुआ है, तो कैसे मेटाबॉलिज्म में मदद करता है, तो तीन इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है बेटा ड्यूरिंग द कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म। तो ये तीनों एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और तीनों में बहुत बार क्वेश्चंस पूछा गया है। जैसे पहली प्रोसेस मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, so this is called as glycogenesis, ठीक है। सेकंड प्रोसेस को हम बोलते हैं बेटा ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ये पूछे जाते हैं एग्जाम में बेटा। एंड तीसरे को हम बोलते हैं ग्लाइकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोनियोजेनेसिस, ठीक है। ये तीनों कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिक रिएक्शन है। तो पहला है ग्लाइकोजेनेसिस, दूसरा है ग्लाइकोजिनोलाइसिस एंड तीसरा है ग्लाइकोनियोजेनेसिस। अब मतलब क्या है इनका, तो वो भी समझते हुए जाते हैं आगे। तो पहले अगर मैं ग्लाइकोजेनेसिस की बात करूँ ना, तो ग्लाइकोजेनेसिस का मतलब होता है बेटा conversion of glucose to glycogen. मतलब अगर आप बॉडी में बेटा ग्लूकोज को कन्वर्ट किस में करते हैं, ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करते हैं। हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं ना, ग्लाइकोजन क्या है बेटा, एक पॉलीसेकेराइड है। कैसे बनता है बेटा, ग्लूकोज से बनता है। लेकिन ग्लाइकोजन को हमारी बॉडी में कहाँ बनाया जाता है बेटा, लिवर के अंदर बनाया जाता है। और लिवर के अंदर बेटा इस फॉर्मेशन को, जब आपकी बॉडी में मान लो बहुत सारा ग्लूकोज स्टोर हुआ था, अब ये सारा ग्लूकोज बेटा आप ब्लड से क्या करना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं। आप इस ग्लूकोज को स्टोर करना चाहते हैं बॉडी में कहीं पे। तो अगर आप इसको स्टोर करना चाहते हैं बॉडी में बेटा, तो ग्लूकोज तो रिएक्टिव मॉलिक्यूल है, तो स्टोर करने के लिए बेटा इसका रिएक्टिव नेचर क्या करना पड़ेगा, खत्म करना पड़ेगा। तो खत्म करने के लिए हमने क्या किया, इस ग्लूकोज को बेटा एक नॉन रिएक्टिव मॉलिक्यूल में कन्वर्ट किया, that is called as glycogen. So this conversion of glucose to glycogen बेटा इसको हम क्या बोलते हैं, ग्लाइकोजेनेसिस बोलते हैं। एंड इसमें कौन सा हार्मोन यूज होता है, इंसुलिन यूज होता है बेटा। तो इंसुलिन क्या कराता है, ग्लाइकोजेनेसिस कराता है। सेकंड लिखा है बेटा ग्लाइकोजिनोलाइसिस। अब मान लो फॉर एग्जांपल आपकी बॉडी के अंदर बेटा बहुत सारा ग्लाइकोजन स्टोर्ड है, ठीक है ना, लेकिन आपकी बॉडी के अंदर ग्लूकोज नहीं है, मतलब आपकी बॉडी के अंदर ग्लूकोज कम हो रहा है। तो अगर आपकी बॉडी में ग्लूकोज कम हो रहा है तो आपकी बॉडी को तो ग्लूकोज चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में बॉडी क्या करती है बेटा, वो स्टोर्ड ग्लाइकोजन को, आपने स्टोर किया था ना ग्लाइकोजन, उसको ब्रेक करेगा बेटा। और जैसे ग्लाइकोजन ब्रेक होगा तो क्या बनेगा, ग्लूकोज बनेगा। तो मतलब आपने यहाँ पे क्या किया, ग्लाइकोजन बेटा स्टोर्ड फॉर्म में जो था उसको कन्वर्ट कर दिया ग्लूकोज में, ताकि वो ग्लूकोज ब्लड में जा सके और ब्लड के अंदर बेटा हमारी बॉडी के काम आ सके बेटा। So this conversion is called as glycogenolysis. और इसको कौन कराता है, ग्लूकागोन हार्मोन कराता है बेटा, ठीक है ना। तो याद रखेंगे conversion of glucose to glycogen, ठीक है, इज कॉल्ड एज ग्लाइकोजेनेसिस। जब आप ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करते हैं, अगर आपकी बॉडी में बहुत सारा ग्लूकोज है ब्लड में, तो ब्लड से बेटा ग्लूकोज को हम हटा के लिवर में स्टोर करते हैं in the form of glycogen, so that is called as glycogenesis. लेकिन अगर आपकी बॉडी में बेटा ग्लूकोज कम है तो इस कंडीशन में बेटा हम क्या करते हैं, स्टोर्ड ग्लाइकोजन को तोड़ के ग्लूकोज बनाना शुरू करते हैं, इसको हम ग्लाइकोजिनोलाइसिस बोलते हैं बेटा। अब मान लो आपकी बॉडी के अंदर ग्लाइकोजन खत्म हो गया, ठीक है ना, और बॉडी में ग्लूकोज भी नहीं है, तो अब इस कंडीशन में क्या करेंगे हम, बॉडी को तो बचाना पड़ेगा ना। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं बेटा, हम नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स को, नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स मतलब प्रोटीन को या फैट को किस में कन्वर्ट करते हैं, ग्लूकोज में कन्वर्ट करते हैं। So this conversion is called as glyconeogenesis बेटा, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हैं बेटा, नॉन कार्बोहाइड्रेट्स, तो कार्बोज में लिख देता हूँ, नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स को आप कन्वर्ट किस में कर रहे हैं बेटा, ग्लूकोज में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है। So this conversion is called as glyconeogenesis बेटा, समझ आया? तो ये तीनों का क्या है बेटा डिफरेंस है कि ग्लाइकोजेनेसिस क्या है, ग्लाइकोनियोजेनेसिस क्या है एंड ग्लाइकोलाइसिस क्या है। एग्जाम में ये ग्लाइकोजेनेसिस क्या है एग्जाम में पूछा जाता है बच्चे, इंपॉर्टेंटली याद रखेंगे। चलिए सेकंड हम थर्ड हम बात करते हैं, तो ये तो कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म हो गया। थर्ड हम बात करते हैं, हमारा लीवर हेल्प करता है हमें बेटा प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में, ठीक है ना। थर्ड है बेटा प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में भी मदद करता है, प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में भी मदद करता है, ठीक है। और कैसे प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में मदद करता है, दो इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है लीवर में बेटा प्रोटीन को लेके। एक को हम बोलते हैं बेटा डी एमिनेशन, मतलब अमाइनो एसिड को तोड़ा जाता है बेटा, उनका अमाइनो ग्रुप निकाला जाता है, या ट्रांस एमिनेशन, या ट्रांसफर किया जाता है अमाइनो ग्रुप को बेटा, ट्रांस एमिनेशन। तो दोनों रिएक्शंस किसके साथ होती है, अमाइनो एसिड के साथ होती है बेटा। तो डी एमिनेशन एंड ट्रांस एमिनेशन कहाँ पे होता है बेटा, हमारे लिवर में होता है, समझ आया। इसके अलावा बेटा प्रोटीन को रिलेटेड और एक चीज़ भी होती है लिवर में, वो होता है बेटा सिंथेसिस ऑफ प्लाज्मा प्रोटीन्स। तो लिवर बेटा और एक काम क्या करता है, प्लाज्मा प्रोटीन्स को सिंथेसाइज करता है, एंड प्लाज्मा प्रोटीन हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। Synthesis of plasma proteins, of plasma proteins, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कौन कौन सा प्रोटीन बनता है, एल्ब्यूमिन बनता है, ठीक है, और ग्लोबुलिन बनता है। तो ये दोनों प्रोटीन्स का फॉर्मेशन कहाँ होता है बेटा, लीवर में ही होता है। तो ये इसमें भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। चलिए, तो ये तो हो गई दो चीज़ें। तीसरी चीज़ याद रखनी है बिसाइड is this, fourth चीज़ जो होती है बेटा वो होता है लिवर फैट मेटाबॉलिज्म में भी मदद करता है, फैट मेटाबॉलिज्म में भी मदद करता है, ठीक है। फैट मेटाबॉलिज्म में लिवर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब इसका मतलब क्या हुआ, फॉर एग्जाम्पल लिवर क्या करता है बेटा, लिवर मदद करता है अनसैचुरेटेड फैट्स को कन्वर्ट करने में टू सैचुरेटेड फैट्स, ठीक है। अनसैचुरेटेड फैट्स, ठीक है, को कन्वर्ट करता है बेटा किन के अंदर, सैचुरेटेड फैट्स के अंदर। कौन, लिवर, to saturated fats. Important point है, याद रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा लीवर बेटा लिपोजेनेसिस भी करता है, लिपोजेनेसिस भी करता है। लिपोजेनेसिस का मतलब क्या होता है? फैट या लिपिड का सिंथेसिस बेटा, लिपिड सिंथेसिस में मदद करता है। लिवर लिपिड सिंथेसिस के अलावा बेटा लिपोलाइसिस भी कराता है। लिपोलाइसिस का मतलब होता है ब्रेक डाउन ऑफ लिपिड भी कराता है बेटा, ठीक है। इसके अलावा बेटा लिवर जो है फैट सॉल्युबल विटामिन्स को, जैसे for example vitamin A, D and K को स्टोर करता है। Storage of, storage of vitamin A, D, E and K, इनको स्टोर भी करता है बेटा। समझ आया? तो ये सारा कुछ रिलेटेड है किसके साथ? फैट के साथ, ठीक है। तो ये हो गया फैट मेटाबॉलिज्म बच्चा। चलिए अब बिसाइड दिस और क्या काम है लिवर के? तो लिवर का और एक काम होता है बेटा, ये सिंथेसिस कराता है, सिंथेसिस ऑफ हेपेरिन बेटा, ठीक है। हेपेरिन हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। हेपेरिन क्या होता है? नेचुरल एंटीकोगुलेंट होता है ब्लड का। हेपेरिन को सिंथेसाइज कराता है बेटा ये, ठीक है। इसके अलावा लिवर क्या करता है? ये एरिथ्रोपोइटिक ऑर्गन का काम करता है, ये एरिथ्रोपोइटिक ऑर्गन का काम करता है। अब एरिथ्रोपोइटिक ऑर्गन का मतलब क्या हुआ कि ये एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर बेटा आरबीसी का प्रोडक्शन करता है, ठीक है, आरबीसी प्रोडक्शन, बट कब? एम्ब्रियोनिक स्टेज में, जब आपकी बॉडी में बोन मैरो नहीं होता है तब उस टाइम पे बेटा ब्लड का फॉर्मेशन कहाँ होता है? लिवर में होता है बेटा, ठीक है। तो ये कुछ मेन फंक्शंस है बेटा जो आप लिवर के बारे में याद रखेंगे। इसके अलावा भी बहुत सारी फंक्शंस है बट हम ज़्यादा उसमें डिटेल में नहीं जाएंगे। तो these are some important function. अच्छा, और एक याद रखना बेटा कि ये डिटॉक्सिफिकेशन भी करता है, डिटॉक्सिफिकेशन बेटा, मतलब अगर आपने कोई टॉक्सिन खाया है, आपकी बॉडी में कोई जहर हुआ, एंटर हुआ है, तो उन सारे जहरों का या उन सारे टॉक्सिक मटेरियल्स का डिटॉक्सिफिकेशन ब्रेकडाउन कौन कराता है? लिवर कराता है बेटा। क्लियर है? So this is all about liver. I hope आपको लिवर अच्छे से समझ आया होगा। मैंने लगभग लगभग कोई भी चीज़ में नहीं छोड़ी है बेटा, एक्स्ट्रा ही बताया है, तो कम तो बिल्कुल नहीं बताया। तो I hope आप इसको सीरियसली पढ़ेंगे, सीरियसली याद रखेंगे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास जो हमारा होगा that will be related to the pancreas, उसका एक्सोक्राइन एंड एंडोक्राइन नेचर हम पढ़ेंगे। एंड उसके बाद हमारा लास्ट पार्ट होगा that will be the digestion of food बेटा। तो उसके साथ हमारा ये वाला चैप्टर क्या हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा। तो चलिए पढ़ते रहिए, कोई भी डाउट है बेटा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए, एंड प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब एंड शेयर भी करिए बेटा अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि सभी को इन्फॉर्मेशन मिले। तो टिल then खुदा हाफिज़ एंड नमस्ते गाइस।